एक बार फिर से आपका स्वागत है स्टूडेंट हमारे इस यूट्यूब चैनल में। जी हाँ स्टूडेंट, आपने थंबनेल में बिल्कुल सही देखा है, जून 2021 एग्जाम वाले स्टूडेंट्स के लिए एग्जाम notice आ गया है, या ये कह सकते हैं उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आ गई है। स्टूडेंट खुशखबरी क्या है, टेंथ क्लास वाले स्टूडेंट्स को promote कर दिया गया है, बिना एग्जाम के promote कर दिया गया है। स्टूडेंट आज की इस लेक्चर में मैं आपको notice रीड करके सुनाऊंगा, जिसमें हम तीन चीजें कवर करेंगे। सबसे पहले टेंथ वाले स्टूडेंट्स को promote करेंगे, वो मैं आपको दिखाऊंगा। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा आपका रिजल्ट किस बेस पे आएगा, और लास्टली हम डिस्कस करेंगे ट्वेल्थ क्लास वाले स्टूडेंट्स का क्या होगा, क्या उन्हें promote किया जाएगा या उन्हें एग्जाम देना होगा, वो भी स्टूडेंट इस notice में मेंशन किया गया है। इसलिए हम ये तीन पॉइंट कवर करेंगे। इसलिए स्टूडेंट आप लास्ट तक इस लेक्चर में बने रहे, क्योंकि आज का ये लेक्चर आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंफॉर्मेटिव और हेल्पफुल होने वाला है। भले स्टूडेंट आप इस लेक्चर को लाइक ना करें, पर अपने फ्रेंड्स में जरूर शेयर कर दें ताकि सभी के पास जानकारी पहुंच सके। और स्टूडेंट लेक्चर को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को subscribe कर ले, क्योंकि स्टूडेंट हमारा जो चैनल है आपको है नहीं इसका full study material free of cost provide करवाता है। इसके लिए आपको एक भी पैसा नहीं देना पड़ता है। subscribe करने का आपका सबसे पहला फायदा ये होगा, यहाँ पर आपको nios की सारी अपडेट मिलेगी। स्टूडेंट आपको ये बात ध्यान रखनी है, अभी आपका एग्जाम कैंसिल होने का notice आया है, अभी आपका रिजल्ट नहीं आया है, इसलिए आपको रिजल्ट आने तक हमारा ये चैनल subscribe करके रखना है, ताकि आपके एग्जाम तक कोई भी notice आता है तो सबसे पहले वो अपडेट आप तक पहुंच सके। और आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं, हर साल हमारा चैनल रिजल्ट के बाद फ्री करियर काउंसलिंग प्रोग्राम चलाता है, जिसमें हम क्या बताते हैं, आप टेंथ के बाद इंजीनियरिंग कैसे कर सकते हैं, आपको टेंथ के बाद कौन सी स्ट्रीम लेनी चाहिए, ये सारी चीजें हम बताते हैं। इसलिए आप हमारे चैनल को subscribe करके रखें। दूसरा बेनिफिट क्या होगा स्टूडेंट, दूसरा बेनिफिट ये होगा, यहां पर आपको nios की free coaching classes करवाई जाएगी। स्टूडेंट ट्वेल्थ वाले बच्चों को अभी promote नहीं किया गया है, तो उनको यहाँ पे free coaching classes करवाई जाएगी, जिसमें हम आपको सैंपल पेपर provide करवाएंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के नोट्स provide करवाएंगे। इसलिए आप हमारे चैनल को subscribe कर ले। और तीसरा बेनिफिट क्या होने वाला है, तीसरा और सबसे बड़ा बेनिफिट क्या होगा स्टूडेंट, हमारे चैनल पे आपको free tma, जिसे आप असाइनमेंट भी कहते हैं, practicle file, ये सारी चीजें provide करवाई जाएगी। इसलिए आप हमारे चैनल को subscribe कर ले। स्टूडेंट ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट का भी एग्जाम का कुछ डिक्लेयर नहीं हुआ है, तो उन्हें क्या करना है, उन्हें चैनल को subscribe करके रखना है। और अगर अभी तक आपने practicle file और tma नहीं बनाई है तो आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी। practicle file का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड करके बना सकते हैं। अगर अभी तक आपने नहीं बनाया है तो आप जल्दी से जल्दी बना लें, क्योंकि आपके ज़्यादा चांसेस स्टूडेंट एग्जाम होने के है। तो उम्मीद है स्टूडेंट अभी तक आपने हमारे चैनल को subscribe कर लिया होगा। तो चलिए मैं आपका ज़्यादा समय बर्बाद नहीं करूंगा, मैं आपको notice दिखा देता हूं, ऑफिशियल notice मैं आपको दिखा देता हूं।
तो स्टूडेंट हम आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे आ गए, ये आपके सामने ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। स्टूडेंट पहले मैं आपको ट्वेल्थ क्लास का बताऊंगा, उसके बाद हम टेंथ क्लास की बात करेंगे। तो आप ये पहली लाइन में देख रहे होंगे, the public examination in theory and practical of senior secondary and vocational courses schedule in June 2021 are hereby postpone till further order. इसका मतलब क्या हुआ स्टूडेंट? इसका मतलब क्या हुआ स्टूडेंट? इसका मतलब ये हुआ जो ट्वेल्थ क्लास के एनआईओएस ट्वेल्थ क्लास के जो जून 2021 में एग्जाम होने वाले थे वो अगले ऑर्डर तक स्थगित कर दिए गए हैं, यानी पोस्टपोन कर दिए गए हैं। अब उनका अगला ऑर्डर क्या आएगा स्टूडेंट, मैं आपको ये पूरा पढ़ के नहीं सुनाऊंगा, नहीं तो बहुत ज्यादा टाइम वेस्ट हो जाएगा। मेन मेन मैं आपको बता देता हूं। तो 20 जून 2021, जी हाँ स्टूडेंट आप ये डेट नोट कर ले, इस दिन आपका अगला ऑर्डर आएगा। इसी दिन आपका ऑर्डर आएगा कि आपको एग्जाम होंगे या आपको भी टेंथ क्लास की तरफ promote कर दिया जाएगा। तो स्टूडेंट यहां पे ट्वेल्थ क्लास का खत्म होता है। आपको समझ आ गया होगा कि मैंने आपको क्या बताया। ट्वेल्थ क्लास के जो एग्जाम है जो अभी होने वाले थे वो पोस्टपोन कर दिए गए हैं, एग्जाम कैंसिल नहीं हुए हैं, पोस्टपोन कर दिए गए हैं और अगले आदेश तक पोस्टपोन किए गए। और अगला आदेश कब आएगा? अगला आदेश आएगा 20 जून 2021 को। ट्वेल्थ क्लास का कंप्लीट हो गया, मैं आपको टेंथ का बता देता हूं। स्टूडेंट आप ये जो दूसरी रो देख रहे हैं इसमें टेंथ क्लास के बारे में बताया गया। क्या बताया गया? The public examination in theory and practical of secondary courses scheduled in June 2021 hereby cancelled. जी हाँ स्टूडेंट, आपके एग्जाम जो जून 2021 में होने वाले थे वो कैंसिल हो चुके हैं, यानी आप promote हो चुके हैं। और अगली लाइन में क्या बताया गया है? अगली लाइन में बताया गया है the NIOS will devise suitable criteria for assessment of and result will be prepared in the interest of learners. इसका मतलब क्या हुआ, आपका जो रिजल्ट बनाया जाएगा वो आपके इंटरनल असेसमेंट यानी tma के बेस पे आएगा। स्टूडेंट इसके बाद जो लाइन है वो आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। उसमें क्या बताया गया है, any learner who is not satisfied with the result so computed will be allowed to appear in public examination or through on demand examination as when the situation becomes conducive to hold the examinations. इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ अगर कोई लर्नर अपने रिजल्ट से खुश नहीं है, अगर जो रिजल्ट आएगा स्टूडेंट उससे अगर आप खुश नहीं है, उसमें आपको promote नहीं किया गया या आपके कम नंबर आए हैं, तो आप नेक्स्ट पब्लिक एग्जाम या ऑन डिमांड एग्जाम में फॉर्म भर के दोबारा एग्जाम दे सकते हैं। तो स्टूडेंट आपका notice जो है वो यही खत्म होता है। उम्मीद है आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। हमारी टीम हर कमेंट और मैसेज का रिप्लाई करती है। स्टूडेंट ऐसा करते हैं, मैं आपको एक बार दोबारा से सारे पॉइंट बता देता हूँ, नहीं तो क्या होता है आप ध्यान से सुनते नहीं हो, ध्यान से समझते नहीं हो और बाद में हमें क्लेम करते हो सर आपने ये बताया था और ये हो गया। इसलिए मैं आपको सारे पॉइंट एक बार दोबारा से बता देता हूँ।
तो ये आपके सामने मेन पॉइंट है जो notice से निकल के आए हैं। सबसे पहला पॉइंट क्या है, twelfth class exam postpone for the next order 20 June 2021, यानी ट्वेल्थ क्लास की जो एग्जाम है वो पोस्टपोन हो गया, कैंसिल नहीं हुआ है। और अगला notice कब आएगा ट्वेल्थ क्लास के लिए, अगले ऑर्डर तक पोस्टपोन कर दिए गए और अगला ऑर्डर जो आएगा वो है 20 जून 2021 को। उसके बाद क्या है, टेंथ क्लास एग्जाम के बारे में बताया गया। क्या बताया गया, टेंथ क्लास एग्जाम कैंसिल, जो दसवीं क्लास के एग्जाम होने वाले थे वो कैंसिल हो गए, यानी आपको promote कर दिया जाएगा। रिजल्ट बेस्ड ऑन tma, यानी आपका जो रिजल्ट है वो tma के बेस पे आएगा। उसके बाद क्या है, give again on demand exam और पब्लिक एग्जाम। अगर आप अपने रिजल्ट से खुश नहीं है, जो रिजल्ट आएगा उसमें आपके नंबर कम आ गए, तो आप दोबारा से ऑन डिमांड एग्जाम में फीस भर के दे सकते हैं या आप पब्लिक एग्जाम भी दोबारा दे सकते हैं। तो उम्मीद है स्टूडेंट आपको इस notice से रिलेटेड सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं या डायरेक्ट आप हमसे हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पे मैसेज करके पूछ सकते हैं। सभी सोशल मीडिया हैंडल्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हम हर कमेंट और मैसेज का रिप्लाई करते हैं। तो चलिए मैं आपका ज़्यादा समय बर्बाद नहीं करूंगा, आज के इस लेक्चर को खत्म करते हैं। और स्टूडेंट जाते जाते आप हमारे चैनल को subscribe कर ले। subscribe करने का क्या बेनिफिट होगा, subscribe करने का आपको ये बेनिफिट होगा, टेंथ क्लास वालों को तो ये बेनिफिट होगा, हमारा चैनल हर साल रिजल्ट के बाद करियर काउंसलिंग प्रोग्राम चलाता है, जिसमें हम ये बताते हैं कि आपको टेंथ के बाद कौन सी स्ट्रीम चूज करनी चाहिए, आप टेंथ के बाद इंजीनियरिंग में कैसे जा सकते हैं, ये सारी चीज़ें हम बताते हैं। इसलिए आप हमारे चैनल को subscribe कर ले। और ट्वेल्थ क्लास वालों को क्या बेनिफिट होगा, जैसा कि आप जानते हैं कि आपके एग्जाम पोस्टपोन हो गए हैं, आपके एग्जाम कैंसिल नहीं हुए हैं, आपके एग्जाम के लिए notice 20 जून के बाद आएगा। तब तक हमारा चैनल आपको एग्जाम की पूरी तैयारी करवाएगा, जिसमें आपको practicle file provide करवाई जाएगी, आपको सैंपल पेपर provide करवाया जाएगा, आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन provide करवाए जाएंगे। इसलिए आप हमारे चैनल को subscribe कर ले। तो चलिए मैं आपका ज़्यादा समय बर्बाद नहीं करूंगा, इस लेक्चर को खत्म करते हैं।